हलो फ्रेंड्स आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे दोस्तो महाकाज विज्ञान का एक ऐसा अंग है जिसका खोज कभी ना खतम होगा नहीं होने वाला है जितने दिन बितेंगे उतने ही नए खोज मिलते रहेंगे लेकिन हम और आप स्पेस के बारे में कितना जानते हैं बहुत कम मगर हम आपको महाकाज और ब्रह्मान से जुड़े कुछ ऐसे बाते बताएंगे जो शायद आपको मालूम ना हो और अगर आप इस चैनल पे नए आये हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दिजिएगा फ्रेंड्स प्रित्वी में हम जितना भी आवाद सुनते हैं उसका सबसे बड़ा कारण है बायूमंडल बायूमंडल साउंड तरंगों के परिवहन में काम करता है एक जगा से दूसरे जगा आवाज बायूमंडल के सहारे ही चलता है मगर इसका ठीक उल्टा है महाकाश में स्पेस में कोई बायूमंडल नहीं होता इस करण वहां एकदम शान्थ परिवेश है और कोई ग्राविटी ना होने के कारण कोई भी वस्तू या फिर इंसान तैरते रहते हैं किसी भी स्पेस सीप के साथ अगर एस्टोनाट्स बंदे ना हो तो महाकाश में खो जाएंगे और उनको ढूंड़ना ना मुम्किन हो जाएगा हां और एक बात आप लोगों को लग रहा होगा कि अंतरिक शियात्री प्रित्वी से तब कैसे संपर्ख करते होंगे तो चलिए इसका जवाब भी दे देते हैं रेडियो तरंगों से रेडियो वेप के सहारे अंतरिक शियात्री धर्ती में बने स्पेस टेसन के साथ संपर्ख साथते हैं हम सब को पता है कि बूद यानि मरकरी ग्रह सूरज के नस्दीक है तब जरूर इसका तापमात्रा अन्य ग्रहों के मुकाबले सबसे जादा होगा लेकिन ऐसा नहीं है मरकरी में बायू मंडल प्रॉपर ना होने के क सूरज से निकला तापमात्रा वहां नहीं रूखता बलकि वापस फैल जाता है सौरे मंडल में सबसे ज़ adha temperature होता है वेनस में शूक्र ग्रह में कार्बूं डायक्साइड होने के कारण सूरज से निकला गर्मी बायू मंडल के अंदर ही रह जाता है बाहर नहीं निकल पात इसके कारण वहां तापमान 462 डिग्री सेल्सियस रहता है जो कि सोरे मंडल का सबसे गर्म ग्रहे है दोस्तो धूमकेतियों को देखना किसे नहीं पसंद है हमारे स्कूल में हैलेस कॉमेट के बारे में सुना था उसके उपर हमारे उच्चुकता तभी से बड़ी लेकिन अपने आखों से देखने का सौभाग के शायद हम कम लोगों को मिला होगा क्यूंकि ये सामान ने धूमकेतु नहीं है हर 76 वर्ष बाद बाद ये प्रित्वी से दिखाई देता है पिछली बार इसको 1986 में देखा गया था और अगली बार 2061 और 2062 के बीच किसी एक समय देखा जा सकता है सूरज हमारे सौरम अंडल के केंदर में है और इसी को चक्कर लगा रहा है प्रित्वी और सब ग्रह वैगानिकों का मानना है कि सौरम अंडल के जादातर ग्रह, एस्टॉरइड्स और कई चीजे हैं जो सूरज से तूटने के कारण बने हैं यानि ये सब सूरज के अंग्श है लेकिन कि आपको मालूम है सौरम अंडल के अंतरगत जितने ग्रह, उपग्रह, एस्टोराइट्स, धूल, गैस इन सब का लगबग मिला के जितना द्रप्यमान निकलता है उसका 99 पतिशत सिर्फ सूरज का ही है इसी के कारण सूरज का ग्रेविटेशनल फोर्स ग्रहों के ऊपर इतना जादा काम करता है ब्रह्मान कितना विशाल है इसका अंदाजा लगाना मुश्किल है और इस ब्रह्मान में कितने अकाश गंगाये हैं ये भी खोज के विशय है लेकिन कुछ के बारे में जानकारी लगाया जा चुका है जैसे कि Andromeda, Milky Way, Whirlpool और कई Galaxies इनमें से Milky Way गेलक्सी में है हमारे मद्धम वर्गे तारा Sun खोज करताओं के मताबिक अब तक 125 बिलियन गेलक्सी को देखा जा सकता है या फिर इनके बारे में पता लगाया जा सकता है और हमारे Milky Way अकाश गंगा में 100 से 400 बिलियन तारे है प्रित्वी से सबसे नजदीक में स्थित स्पाइरल गेलक्सी है Andromeda गेलक्सी Andromeda जैसे कुछ और गेलक्सियों के बारे में आपको हमारे इस चैनल में मिल जाएगा अब आते हैं प्रित्वी से सबसे दूर में स्थित गेलक्सी GN-Z11 पे ये सबतर्सी तारा मंडल के अंतरगत High Rate Shift अकाश गंगा है जो 32 billion light years दूरी में स्थित है कर्मान लाइन एक ऐसा अंतराश्ट्रिय मान है जिससे प्रित्वी का बायूमंडल और अंतरिक्स में सीमा और उनके बीच का फासला नापा जाता है Federation Aeronautic International के मताबिक Sea Level से 100 km उपर वाले रेखा से कर्मान लाइन शुरू होता है लेकिन NASA और US Air Force इसे नहीं मानते उनका ये नाप समुंदर के जलस्तर से 80 km उपर में से शुरू होता है अंतरिक्स में बायूमंडल नहीं है लेकिन अंतरिक्स का तापमान है Background Radiation जो की एक Electromagnetic Radiation है उसके अनुसार Space में तापमान माइनस 270.45 डिग्री सेल्सियस है दोस्तों, Venis को अपने एक्सिस में एक चक्कर घूमने के लिए 243 प्रित्वी दिवस के बराबर समय लगता है लेकिन सूरज के चारो और घूमने में 224.7 प्रित्वी दिवस लगता है सच में दोस्तों कितना स्लो है ये Venis जानते हैं दोस्तों अंतरिक्ष में एक ही प्रकार का दो धातू किसी भी कारण अगर मिल जाता है तो वो स्थाई रूप से मिल के एक ही हो जाता है खगोल वीदो के अनुसार अंतरिक्ष में बहुत सारे तैरता हुआ पानी का कन होता है इनको मिला कर विशाल जलवाश्प का जमावट बना है तो इन सब को मिला कर जितना मास होता है वो प्रिथवी में स्थित समुंदर नदी एब महसागर में मौजूद पूरा पानी के कन का जो मास है उससे 140 टिलियन गुना जादा है माउंट एवरेश्प बिथवी का सबसे उचा परवत चुड़ा है लेकिन इसका धाई गुना उचा एक धाल ज्वाला मुखी है मंगल ग्रहे में ओलिम्पस मौन्स नाम का ये ज्वाला मुखी अंतरिक्ष का सबसे बड़ा और किसी स्थान को पता लगाने का संदर्थ विंदू है हीरा किसे नहीं पसंद है हम और आप सबको हीरा पसंद है परन्तु सोचिये हीरो का अगर भंडार आपको मिल जाए तो आप क्या करोगे इतना सोचिये मत दोस्तो वो खजाना पृत्वी से दूर और एक बही ग्रह में है 55 Can Cry E नाम से एक्सपो प्लैनेट 30 अगस्त 2004 को खोजा गया था अधिकांग्ष भाग कारवन से बना इस बही ग्रह में मौझूद एक तिहाई पदार्थ का द्रव्यमान तापमान और दवाव के कारण हीरा में परिवर्तित हो चुका है 55 Can Cry E नाम का बही ग्रह 55 Can Cry A नाम से बना एक तारा का चक्कर लगाता है और सबसे पहला खोजे जाने वाला ये महा प्रिथवी का व्यास हमारे प्रिथवी से दो गुना जादा है अंत में एक और मज़दार तथ्थे आपके साथ शेयर करता हूँ नासा के द्वारा स्विक्रित सूट का कीमत इतना US डॉलर है सूट का कीमत इतना क्यों हुआ जानते हैं बैक पैक और कंट्रोल मडूल के कारण जो की इन पूरा कीमत का 70% है तो दोस्तो ये था आज का फैक्ट्स फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में लेकिन जाने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर करना ना बुने धन्यवाद